Hello everyone, welcome back to my channel. आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सुपर सॉफ्ट ladi pav की रेसिपी, जिसे कि आप मार्केट से ना लाकर घर पर बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं और मार्केट से भी ज़्यादा अच्छी घर पर ये तैयार होती है। तो एक बार में ही बिल्कुल परफेक्ट ladi pav बन के तैयार होंगे। तो इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए देखते हैं ये पाव की रेसिपी। और इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें yeast को एक्टिवेट करना है। उसके लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बड़ा सा बोल और इसमें मैं डाल रही हूँ दूध। तो थ्री फोर्थ cup के करीब यहाँ पर दूध डाल रही हूँ और दूध यहाँ पर हल्का सा गुनगुना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, बहुत ही लाइट गुनगुना सा लिया है मैंने यहाँ पर। इसमें डाल रही हूँ मैं दो टेबल स्पून के करीब चीनी। तो यहाँ पर ये मैंने चीनी डाल दिया। चीनी के साथ साथ यहाँ पर डाल रही हूँ टू टीस्पून के करीब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ yeast. तो ये yeast भी मैं इसे डाल देती हूँ। तो दोनों चीज़ें डालने के बाद इसे मैं अच्छे से मिलाना है ताकि जो चीनी हमने डाली है वो अच्छे से घुल जाए और yeast भी दूध के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो पहले इसे मैं मिला लेती हूँ। सभी चीज़ों को मिला लेने के बाद इसे हमें रखना है पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए, ताकि जो है yeast एक्टिवेट हो जाए। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुके हैं और चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो yeast है अच्छे से एक्टिवेट हो गई है, पूरे जो यहाँ पे yeast है फूल गई है। इसके बाद इसमें डाल देंगे एक चौथाई cup के करीब तेल। तेल डालने के बाद पूरे मिक्सचर को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ मैं विस्क की हेल्प से इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे बाकी सारी चीज़ें। तो ये मैंने मिला लिया इसे। तो अब यहाँ पर ऐड करना है मैदा। तो यहाँ पर ढाई cup के करीब मैदा मैं डाल रही हूँ। तो टू एंड हाफ cup मैदा यहाँ पर डालना है। तो इसे भी हमें अच्छे से नाप कर ही डालना है, जिससे कि जो हमारे ladi pav बनेंगे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे और स्पॉन्जी बनेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने आधा cup और डाल दिया है। और इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे नमक। तो आधा चम्मच के आसपास यहाँ पर नमक डालेंगे। तो यहाँ पर सभी चीज़ों को नाप कर ही डालना है। जो स्पून्स आते हैं केक के लिए, केक बनाने के लिए, उसी उन्हीं स्पून से मैं सभी चीज़ों को नाप के ले रही हूँ। और अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर अगर हमें बाद में दूध की ज़रूरत पड़ेगी तो इसमें थोड़ा हम दूध ऐड करते जाएंगे। तो दूध नॉर्मल टेम्परेचर पर यहाँ पर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं दो चम्मच के करीब दूध और डाल रही हूँ। तो यहाँ पर अच्छे से मैंने इसका डो तैयार कर लिया। इसके बाद इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल, ताकि हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपके। और इसके बाद इसे हमें पाँच से दस मिनट अच्छे से मिक्स करना है, जैसे मैं कर रही हूँ, बिल्कुल इस तरीके से स्ट्रेच पुल करके अच्छे अच्छे से इसे स्ट्रेची बना देना है आटे को। तो देखिए इस तरीके से अगर ये जो आटा है हाथ में चिपकता है तो हाथ में थोड़ा तेल लगा लें और फिर इसे अच्छे से मिक्स करें। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर यही पॉइंट आता है कि इस आटे को हमें ऐसे ही तैयार करना है, तभी जो बन बनेंगे बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी से बनेंगे। तो आटे को हमें स्ट्रेची बनाना है स्ट्रेच पुल करके।
तो यहाँ पर जो आटा है अच्छे से तैयार हो गया है। उसके बाद हमें इसे बड़ी सी एक तरीके इस तरीके की लोई बना लेनी है और इसे रख देना है सेम बोल में जिसमें हमने आटा तैयार किया था। और इसके ऊपर थोड़ा सा oil भी लगा देंगे और इसे हमें रखना है पूरे एक घंटे के लिए ताकि ये अच्छे से फर्मेंट हो जाए और ये फूल जाए। तो ये आटा जो है दुगने तिगने से भी ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसमें क्लिंग रैप लगा दिया है। इसे आप पतले से कपड़े से, टॉवल से ढक के भी रख सकते हैं। तो देख सकते हैं आटा कितना ज़्यादा फूल गया है। और इसके बाद इसका ये हम कवर हटा देते हैं और इसे हम ये इसमें एयर है उसे हम निकाल देते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे आधा चम्मच के आसपास और हल्के हल्के हाथों से इसकी एयर निकाल देंगे और इसके बाद इसे हम अच्छे से गूंद लेंगे। तो मैं दोबारा से इसे डाल देती हूँ बोर्ड पे ताकि इसे हम अच्छे से मिला पाएँ। तो यहाँ पर मैंने इसे बोर्ड पे डाल दिया और अच्छे से इस तरीके से रोल करते हुए मिक्स करेंगे, जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल वैसे ही। दो से तीन मिनट के आसपास आटे को हमें इस तरीके से ही मिलाना है ताकि आटा बिल्कुल स्मूथ सा हो जाए। और इसके बाद इसमें इसे इसकी जो है हम लोइयाँ बना लेंगे तो छोटे छोटे पार्ट में इसे डिवाइड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे इस तरीके से करके अच्छे से डिवाइड कर लेती हूँ ताकि इक्वली सारे जो आटे के पीसेस हैं वो डिवाइड हो जाए। तो मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो यहाँ पर टोटल दस पीस मैंने आटे के बनाए हैं तो दस लोइयाँ यहाँ पर अच्छे से बना लेनी है। तो यहाँ पर जो लोइयाँ हैं उसे बनाते समय ध्यान रखना है कि वो अच्छे से पैक होने चाहिए। देखिए जिस तरीके से मैं बना रही हूँ, ताकि जब ये बेक हो तो खुले नहीं, बिल्कुल इस तरीके से कहीं से भी आटा नहीं निकलना चाहिए। देखिए बिल्कुल क्लीन सी लोई बनानी है इस तरीके से। तो सारी यहाँ पर मैंने दस लोइयाँ बना के रख ली है और यहाँ पर मैंने ले लिया है एक माइक्रोवेव सेफ बर्तन और इसमें इस तरीके से मैं लोइयों को लगा रही हूँ। तो जितनी लोइयाँ आ जाएगी उतनी मैं लगा लूँगी। अच्छे से मैंने लोइयों को बर्तन में सेट कर दिया है, इस तरीके से रखना है। रखने के बाद इसके ऊपर हम नॉर्मल टेम्परेचर से का जो दूध है वो लेना है और इसके ऊपर ब्रश की हेल्प से लगा देना है। सारी लोइयों पर दूध की अच्छी सी कोटिंग कर देनी है, इस तरीके से ब्रश की हेल्प से बहुत ही हल्के हल्के हाथों से करनी है। तो यहाँ पर सभी को मैंने दूध से अच्छे से कोट कर दिया है। उसके बाद इसे हमें रखना है दस से पंद्रह मिनट के लिए इसी तरीके से। चाहे तो आप इसे पतले से कपड़े से कवर कर सकते हैं, चाहे आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं। दूध लगाने से ऊपर की जो लेयर है बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगी, इसलिए यहाँ पर इसमें दूध लगाना बहुत ज़रूरी है। और इसे मैं रख देती हूँ पंद्रह मिनट के लिए, इसके बाद हम इसे बेक करेंगे। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि सारी जो लोइयाँ हैं कितनी ज़्यादा बड़ी हो गई हैं। इसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसे माइक्रोवेव में। बीस मिनट के लिए 200 डिग्री सेल्सियस पे इसे बेक करना है और 20 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि जो हमारे ये ladi pav है कितने अच्छे से बेक हुए हैं, बहुत ही परफेक्ट सा कलर आया है, बिल्कुल जैसे मार्केट में मिलते हैं वैसे ही। और फटाफट से इसे निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसके ऊपर हम लगाएंगे butter, जिससे कि जो ऊपर की लेयर ड्राई हो चुकी है थोड़ी वो सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं फटाफट से इसके ऊपर butter लगा देती हूँ। Butter लगाने के बाद इसे हम अच्छे से ठंडा करेंगे। तो यहाँ पर सारे पाव पे मैं अच्छे से butter लगा देती हूँ। लगाने के बाद इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे। पाव यहाँ पर ठंडे हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि जो हमने butter लगाया था पाव ने पूरा अब्जॉर्ब कर लिया है और कितना ज़्यादा स्पॉन्जी ये बना है। तो मैं इसे डीमोल्ड करके दिखाती हूँ।
कि बिल्कुल ये मार्केट के जैसा ही बना, जैसे हम मार्केट से ख़रीद के लाते हैं, पैकेट में जो बन होते हैं, बिल्कुल वैसा ही ये तैयार हुआ है पाव हमारे। और छः के जो पीसेस होते हैं, बिल्कुल एक पैक में छः वाले पीसेस होते हैं, वैसे ही ऐसा लग रहा है कि मार्केट से लेके आई हूँ मैं। और कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देख सकते हैं कि पीछे का जो पार्ट है वो किस तरीके का है, कितना ज़्यादा स्पॉन्जी सा लग रहा है। और इसमें जो कलर आया है वो बहुत ही परफेक्ट सा कलर आया है और चारों तरफ से बहुत अच्छे से सिके हैं ये। तो मैं इसे तोड़ के भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितना ज़्यादा स्पॉन्जी सा लग रहा है ये। तो यहाँ पर हमारे ये ladi pav बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्पॉन्जी बना है। तो मैं इसे अंदर से भी दिखाती हूँ कि इसका अंदर से टेक्सचर कैसा है और साइडों से भी आप देख सकते हैं कितना जालीदार बना है ये। तो बिल्कुल परफेक्ट पाव बन के तैयार हुआ है। तो इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करें, बिल्कुल सेम रेशो से बनाएं सभी चीज़ें, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनेगा और एक बार में ही परफेक्ट बनेगा। तो आप ज़रूर ट्राई करें, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें और साथ ही साथ मेरे साथ कमेंट करके भी शेयर करें कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.